जय हिंद एवरीवन, मेरा नाम है Aditya and I welcome you all to my YouTube channel study with AK. आज की क्लास के अंदर मैं आप लोगों को geological history of the earth के बारे में पढ़ाने वाला हूं। और अपने प्रीवियस क्लास के अंदर मैंने आप लोगों को radioactive element के आधार पे, erosion के आधार पे और आपकी जो मून की tidal force होती है उसके आधार पे अर्थ की एज कैसे निकाली गई ये पढ़ाया था। और एक इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अब तक जो हमारी क्लासेस चल रही थी वो उनकी जो कंटेंट थी, उनकी जो सिलेबस का बेस था, वो मैं आपको physical geography की जो बुक है savindra singh सर द्वारा लिखी गई उसके आधार पे पढ़ा रहा था। पर अब से जो हमारी क्लासेस चलेंगी उनका सिलेबस तो वही सेम रहेगा, उसी बुक से रहेगा, पर उनके जो अंदर कंटेंट रहेंगे वो मैं आपको और दूसरे सोर्स से ऐड करके पढ़ाऊँगा, और यानी कि वेरियस सोर्स से ऐड करके पढ़ाऊँगा। ठीक, तो बस इतना ही। शुरू करते हैं अपने क्लास को बिना किसी देरी के। Geological history of the earth. Geological history जो आपका वर्ड है, इसमें आपका जियोलॉजी का मतलब होता है कि जब हम अपने पृथ्वी के रॉक के स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं, उसके अंदर जो फॉसिल पाए जाते हैं उसकी अध्ययन करते हैं, तो आपकी जियोलॉजी के अंदर आती हैं। और जब हम इसी शब्द को, इसी वर्ड को हिस्ट्री के साथ जोड़ते हैं तो इसका मतलब ये हो जाता है सिंपली कि हम अपने पृथ्वी के रॉक के आधार पे उसके अंदर जो फॉसिल पाए जाते हैं उनके आधार पे अपनी अर्थ की हिस्ट्री के बारे में पता करने का प्रयास करते हैं, उसके बारे में पढ़ते हैं। तो इसको हम बेसिकली जियोलॉजिकल टाइम स्केल के अंदर हमने दे रखा है या साइंटिस्टों ने दे रखा है। तो इसका जो इन्होंने बेसिकली जियोलॉजिकल टाइम स्केल में चार इसको डिवीजन कर रखे हैं। पहला आपका आता है इयॉन, दूसरा आता है आपका ईरा, तीसरा आता है आपका पीरियड और चौथा आता है आपका इपॉक। जैसे कि आप भारतीय इतिहास के बारे में पढ़ते होगे तो उसमें जैसे देखते होगे कि हिस्ट्री में बेसिकली तीन पार्ट कर रखे हैं, जैसे आपका एशियंट हो गया, मेडिएवल हो गया, मॉडर्न हो गया। और जब हम स्पेसिफिक आपका एशियंट की बात करते हैं तो उसके कई डिवीजन कर रखे गए हैं, जैसे स्पेसिफिक आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन हो गया, फिर आपके गुप्त काल हो गया, फिर आपके मौर्यन एम्पायर हो गए, चोलाज हो गए, चेराज हो गए। और फिर जब हम इसमें से सिर्फ स्पेसिफिक की एक बात करें, जैसे मान लीजिए आपके मौर्यन एम्पायर हो गया, फिर जब मौर्यन एम्पायर की बात करते हैं उसके अंदर हम फिर डिफरेंट राजाओं के बारे में पढ़ते हैं, तो उनके पॉलिसी के बारे में पढ़ते हैं, उनके काल के बारे में पढ़ते हैं। तो इसी तरह हमारी जियोलॉजिकल टाइम स्केल भी रखी गई है। सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट टाइम पीरियड आपका आता है ईयॉन। फिर जब ईयॉन जो देखा गया कि बहुत इसका जो टाइम पीरियड हो जा रहा है बहुत लंबा हो जा रहा है, तो फिर इसको सब डिवीजन किया गया और छोटे टाइम पीरियड में बांटा गया। फिर आपका आया ईरा, फिर उसको और छोटे टाइम पीरियड में बांटा गया, तो सब डिवीजन किया गया उसके ईरा के, फिर पीरियड आया और फिर पीरियड में और डिवीजन किया गया, तो उसका आपका एपॉक नाम रखा गया। ठीक, और जैसा कि आप इस फिगर में भी देख सकते हो, सबसे पहले आपका ईयॉन आया, फिर उसके अंदर और डिवीजन किए गए ईरा में, फिर ईरा को आपको पीरियड में डिवीजन किया गया, पीरियड का आपका एपॉक में डिवीजन किया गया। ये जो आपकी इमेज है इसको बेसिकली एनसीईआरटी किताब से ली गई है।
अब इसमें बहुत ही कन्फ्यूजन आ जाती है। जैसा कि मैंने अभी बताया, ईऑन जो है आपका सबसे लॉन्गेस्ट टाइम पीरियड आता है, उसको शॉर्टेस्ट बनाने के लिए उसका सब डिवीजन किया गया। पर आप इस बुक किताब में देख सकते हो, जैसे एन सी ई आर टी इस किताब में क्या, इस इमेज में देख सकते हो कि एक तो आपका इसमें चार ईऑन बेसिकली रखे गए, आपका हेडियन ईऑन हो गया, आर्कियन ईऑन हो गया, प्रोटेरोजोइक ईऑन हो गया और पेनेरोजोइक ईऑन हो गया। तो आप जैसा देख सकते हो जैसा कि ये तीन ईऑन बना के इनका एक बेसिकली एक ईरा में रखा गया, प्री कैम्ब्रियन ईरा में। अब यहाँ बात आती है भैया ये तो इसका शॉर्टेस्ट डिवीजन नहीं किया गया तो और उसका लॉन्गेस्ट डिवीजन कर दिया गया। तो ये सब चीज़ें कुछ आपको कन्फ्यूजन पैदा कर सक करती हैं। इसलिए आप कई किताबों में पाओगे कि इसको बेसिकली दो ईऑन रखा गया, एक आपका पेनरोजोइक ईऑन रखा गया और उसके पहले कि आपका प्री कैम्ब्रियन ईऑन रखा गया। तो हमारा से कि हमें इन सब चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। हमारा काम है कि आपके जो पीरियड्स हैं और उनके आधार पे उनके टाइम पीरियड में कौन कौन सी चीज़ें हुई, कौन कौन से मेजर इवेंट हुए, हमारा काम है बस वही पढ़ना, ठीक। तो हम हमारी कोशिश रही कोशिश भी रहेगी या कि हमारा ध्यान उसी पर रहे, ठीक। आई होप आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी। तो आइए हम शुरू करते हैं सबसे पहले आपकी प्री कैम्ब्रियन के बारे में। जैसे मैंने बताया इन तीनों ईऑन को मिला के आपके एक ईरा रखा गया है प्री कैम्ब्रियन, बेसिकली इसका कह सकते हैं नाम रखा गया तीनों को मिला के। तो आपका प्री कैम्ब्रियन है, इसके अंदर लगभग हमारी जो पूरी धरती की इतिहास है इसका नब्बे परसेंट टाइम आपका इसके अंदर आता है, यानी लगभग आपका ये four point six billion years है वो, जैसा यानी कि हमारी पृथ्वी की जब एज हुई थी, यानी जो मैंने बताया था आपको अपने पिछले क्लास के अंदर कि नॉर्मली आपको जो एक्सेप्टेबल एज रखी गई है अर्थ की वो 4.6 बिलियन तक रखी गई है, ठीक। तो ये आपका 4.6 बिलियन यानी पृथ्वी फॉर्मेशन के समय से पाँच सौ सत्तर मिलियन ईयर तक एगो रखा गया है। इसके अंदर आपके तीन ईऑन आते हैं, एक आता है आपका हेडियन ईऑन, दूसरा आता है आपका आर्कियन ईऑन, तीसरा आपका आता है प्रोटेरोजोइक ईऑन। तो हम आइए पहले बात करते हैं हेडियन ईऑन की। तो ये जो ईऑन है आपका सबसे पहला ईऑन है, अर्लीस्ट ईऑन है। इसका जो नाम आया है इसका बेसिकली हेड वर्ड से लिया गया है, जिसका ग्रीक में ग्रीक में मतलब होता है हेल। तो आप हेल से आप ये समझ जाओगे कि उस समय हमारी पृथ्वी जो होगी आखिर किस तरह से रही होगी, ठीक। तो इसमें क्या होता है, इसका जो फॉर्मेशन, ये जो ईऑन आपका होता है लगभग फोर पॉइंट सिक्स बिलियन ईयर्स एगो से three point eight billion year ago रखा गया है। इस समय अभी हमारी धरती बनना शुरू हुई थी, इसके अंदर जो आपके समुद्र थे, कंटिनेंट इस समय से आपके बनना शुरू हुए थे। और इस समय जो हमें हमारी पृथ्वी की जो आपके एटमॉस्फेयर था वो लगभग आपका सी ओ टू से भरा हुआ था, यानी कार्बन डाइऑक्साइड से भरा हुआ था, ठीक। फिर आता है आपका आर्कियन ईऑन। इसका जो नाम आया है इसका बेसिकली आर्कियो से लिया गया है, जिसका मतलब होता है आपका एंशियंट।
ठीक, एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा, जितने भी आप ये नाम देख रहे होगे, पहले तो आपको बहुत अजीब लग, हमारे हिसाब से तो बहुत अजीब नाम लग रहे होंगे, क्योंकि इनके जो इन्होंने इस चीज़ों को जो बनाया गया है स्केल को, ये बेसिकली यूरोप के साइड के साइंटिस्टों ने बनाया गया है। तो इससे आपको पता चल रहा है उन्होंने नाम रखा, और ये जो नाम रखा गया है ये किसी के आधार पर, किसी रॉक के आधार पर नाम पे रखा गया है और किसी ऑर्गेनिज्म के नाम पे रखा गया है, ये सब नाम है। ठीक, तो ये जो आपका आर्कियन इयन होता है ये लगभग 3.8 बिलियन से आपका 2.5 बिलियन तक रखा गया है बिलियन ईयर्स में। ये जो आपका इयन होता है ये बेसिकली रिप्रेजेंट करता है beginning of the rock record, यानी रॉक फॉर्मेशन का रिकॉर्ड बताया गया कि हमारी सबसे पुरानी जो रॉक मिली है वो लगभग आपकी इतने साल पहले मिली है और उसका हमने नाम रखा आर्कियन इयन। ठीक, ऑल्दो हमारी जो करंट एविडेंस है, although there is current evidence that rock and mineral existed during Hadean eon. तो कुछ लोग का यही, इसीलिए मैंने यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं हेडियन ईयन में कि लिखा है formation of ocean and continent इस समय शुरू हुआ था। तो ये सब चीज़ें थोड़ी कन्फ्यूजन होती हैं। ईयन देखिए, जो कन्फ्यूजन आपको पैदा होगी लगभग आपके प्री कैम्ब्रियन ईयन यानी इसके बाद की जो ईयन होगी, ईरा होगी, ईयन होगी, वहाँ तक आपका कन्फ्यूजन पैदा होगा। फिर जब हम कैम्ब्रियन पीरियड की बात करते हैं वहाँ से चीज़ें आपको साफ होती समझ में आएंगी, वहाँ से चीज़ें आपको समझ में आएंगी और जो आपके क्वेश्चन बनते हैं नॉर्मली वहीं से बनते हैं। ठीक, अगर आर्कियन ईयन की बात करें तो पहली लाइफ इस ईयन में हमारी फॉर्म हुई थी जो आपकी प्रिमिटिव सिंगल सेल नाम के ऑर्गेनिज्म में वो थी, बेसिकली माइक्रो ऑर्गेनिज्म के फॉर्म में हुई थी। ठीक, अब हम बात करते हैं आपका प्रोटेरोजोइक ईयन की। तो प्रोटेरोजोइक का जो ये शब्द है आपका, ये प्रोटेस प्रोटेरोज और जोई से लिया गया है, जिसका मतलब होता है आपका अर्लियर लाइफ। इसका जो स्पैन है या टाइम इंटरवल जो है लगभग 2.5 बिलियन से 570 मिलियन ईयर एगो रखा गया है। ठीक, इसके अंदर बेसिकली हमारी जो सॉफ्ट बॉडी अर्थपोड होते हैं वो इसके अंदर इनका फॉर्मेशन शुरू हुआ था, यहाँ से यहाँ फॉर्मेशन का शुरू हुआ था। जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हो कि बेसिकली यही आपके होते हैं सॉफ्ट बॉडी अर्थपोड, इसी तरह दिखते हैं। ठीक, और इस समय हमारी जो लैंड मास थी, देखिए पृथ्वी के बनने के बाद हमारी जो कंटिनेंट थी उनमें कई बार ऐसा हुआ कि कई बार आपस में जुड़े, फिर कई बार वो आपस में टूटे, फिर वो टूटे, फिर जुड़े, फिर टूटे और फिर जुड़े, और फिर जब टूटे तो प्रेजेंट टाइम में आप देख सकते हो उस तरह में शेप में वो आए हमारे कंटिनेंट। पहला सुपर कंटिनेंट जो बना था वो उसका नाम बेसिकली आप था रोडिन रोडिनिया रखा गया है। ठीक, अब हम बात करते हैं आपका पेनेरोजोइक ईयन, यानी प्री कैम्ब्रियन का पीरियड आपका तीनों खत्म हो गया। ये ईरा ईयन आपका बेसिकली पाँच सत्तर मिलियन से लेकर प्रेजेंट टाइम तक रखा गया है। इसका जो नाम आया है बेसिकली इसका पेनेरियोस से लिया गया और जोई से लिया गया है। एक मिनट, हाँ लिया गया है, जिसका मतलब होता है आपका विजिबल लाइफ, यानी इसी ईयन के अंदर हमारी जो लाइफ थी वो जनरेट होना शुरू हुई थी। इसके अंदर बेसिकली तीन तीन ईरा रखा गया। आपका पहला आता है पैलियोजोइक ईरा, दूसरा आता है मेसोजोइक ईरा और तीसरा आता है आपका सेनियोजोइक ईरा। तो अगर मैं बात करूँ पैलियोजोइक ईरा की, तो ये लगभग आपका दो सौ पैंतालीस दो सौ पैंतालीस मिलियन से आपका पाँच सत्तर मिलियन से एगो ईयर से एगो का इसका टाइम स्पेन रखा गया है। इस ईरा के अंदर जैसे मैंने बताया था आपका ईरा का फिर पीरियड में डिवीजन किया गया था, तो इसका डिवीजन किया गया लगभग छः पीरियड के अंदर। पहला आता है आपका कैम, कैम्ब्रियन, दूसरा आता है आपका ऑर्डोविसियन, फिर आता है आपका सिलूरियन, फिर आपका आता है डेवोनियन, फिर कार्बोनिफेरियस और लास्ट में आता है आपका पर्मियन। देखिए इनके नाम कर याद करना आपको ज़रूरी हो जाते हैं, क्योंकि कई बार आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि हमारी जो मछली थी वो किस पीरियड में फॉर्म हुई थी, इसलिए आपको अगर नाम नहीं याद करेंगे तो आपको दिक्कत होगी। इसके नाम याद करने की ट्रिक आपको यूट्यूब पे सर्च करोगे तो मिल जाएंगे। तो हम बात करते हैं सबसे पहले पीरियड की, यानी कैम्ब्रियन पीरियड। देखिए ये जो मैं आपको geological history जो हम पढ़ रहे हैं ये आपके नीचे से पढ़ रहे हैं, यानी शुरुआत से आपकी 4.6 बिलियन ईयर से हम नीचे बढ़ते बढ़ते प्रेजेंट टाइम में आ रहे हैं, ठीक। तो सबसे पहले आपका आता है कैम्ब्रियन पीरियड, जो कि आपका 570 यानी 570 से मिलियन ईयर से एगो से लेके आपका 505 मिलियन ईयर एगो तक है। इसके अंदर सबसे पहले हम पहली लाइफ तो आपका उसमें क्या बोलते हैं प्री कैम्ब्रियन ईरा में फॉर्म हो गई थी। उसके बाद का जो पीरियड आपका आता है वो कैम्ब्रियन पीरियड आता है। तो इसके अंदर हमारी मराइन यानी जो पानी में रहने वाले जीव हैं वो फॉर्म हुए थे और, और वो जो इन्वर्टिब्रेट फॉर्म में इन्वर्टिब्रेट हुए थे। यानी देखिए इन्वर्टिब्रेट का मतलब होता है ऐसे जो जीव जिनकी जो अभी रीढ़ की हड्डियाँ या कह सकते हैं बोन बिना बोन वाले जीव इसके अंदर पाए जाते हैं, जिनका नाम बेसिकली ट्राइलोबिट्स और ब्राइकैबिट्स पहले जीव आपके फॉर्म में हुए थे, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हो। देखिए यहाँ से फिर क्वेश्चन आपके बनेगा कि हमारे जो मराइन इन्वर्टिब्रेट थे वो किस पीरियड से आपके फॉर्म होते हैं। फिर इसके अंदर अभी कोई आपकी टेरेस्ट्रियल लाइफ अभी तक फॉर्म नहीं हुई थी और आपका जो सुपर कंटिनेंट गोंडवाना था ये फॉर्म शुरू फॉर्म होना शुरू कर देता है आपका साउथ पोल के पास, जो कि प्रेजेंट डे फ्लोरिडा में पाया जाता है। देखिए ये जब अभी गोंडवाना शब्द आप सुन रहे हो, हो सकता है जो पहले कुछ जो physical geography पढ़े होंगे उनको पता होगा, लेकिन अभी हमारे आगे चैप्टर्स में जब हम ओशियन और कंटिनेंट के फॉर्मेशन के बारे में पढ़ेंगे तो उसमें हम इसको ज़्यादा डीप में जान के पढ़ेंगे, ठीक। फिर दूसरा आता है आपका ऑर्डोविसियन पीरियड, ये आपका होता है 505 मिलियन से लेकर चार सौ अड़तीस मिलियन ईयर एगो तक। इसके अंदर हमारी फर्स्ट एनिमल अपीयर होते हैं वो भी बोन के साथ, और इनका जो दो डोमिनेंट एलिमेंट जो अभी भी होते हैं, यानी जो सबसे ज़्यादा जो संख्या होती है वो अभी भी आपकी ये मराइन इन्वर्टिब्रेट की ज़्यादा होती है, ठीक। और इसी पीरियड में हमारी सबसे पहली मछली फिश फॉर्म हुई थी, ठीक। तो ये आप इंपॉर्टेंट मार्क लें, क्योंकि यहाँ से आपको सवाल पूछ सकता है कि हमारी जो पहली मछली धरती पे आई फॉर्म हुई थी वो कौन से पीरियड में फॉर्म हुई थी।
ठीक, और फिर आता है आपका a very cold time in earth history, यानी इस, इस पीरियड को बेसिकली सबसे पहला कोल्ड टाइम इस समय हमारी पूरी पृथ्वी पे था। There was a great extinction due to ice cap in present, यानी कह सकते हो इस समय हमारी पहली आइस एज फॉर्म हुई थी। द आइस एज पर जो आपकी जो आइस एज फॉर्म हुई थी वो ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग नहीं थी, मतलब ज़्यादा लंबी पीरियड तक नहीं थी, वो लगभग आपकी सिर्फ 0.5 से लेकर 1.5 मिलियन ईयर्स एगो तक ही थी। इसीलिए आप कुछ किताबों में जब पढ़ोगे तो उसमें बेसिकली ये चीज़ें आपको नहीं दी रखी, ये वाली टॉपिक आपको नहीं दे रखी, यहाँ सिंपली लिख दिया होगा कि उस समय की जो क्लाइमेट हमारी थी वो वार्म थी। ठीक, फिर इसी पीरियड में हमारा beginning of construction of South Carolina शुरू होता है। साउथ कैरोलिना, कैरोलिना बेसिकली आपका एक स्टेट है कोस्टल साउथ ईस्टर्न रीजन में, जो बेसिकली यूनाइटेड स्टेट में पड़ता है। तो मैं आपसे एक और दरख्वास्त करूँगा कि अगर आप ये लेक्चर देख रहे हो, physical geography पढ़ रहे हो, तो आई होप आपके पास अभी तक आपने एटलस खरीद ली होगी। तो आप अपने साथ एटलस लेके रखो, और जैसे जैसे मैं आपको ये देशों के नाम बता जा रहा हूँ तो आप एटलस में देख के अपने से खुद देखो, ताकि वो आपको जो सहायता होगी आपको समझ में आ जाए कहाँ थी और आपको इन चीज़ों को याद करने में आसानी हो जाएगा। ठीक, और इस समय हमारी जो पृथ्वी थी उसके अंदर जो उसके अंदर जितने भी आपके लैंड थे वो बेसिकली चार पार्ट में डिवीजन हो गए थे। पहला का नाम रखा गया गोंडवाना, दूसरा का नाम रखा गया था बेलेटिसिया, और तीसरा का नाम साइबेरिया, और चौथा का नाम रखा गया था लॉरेंसिया। ठीक, अब आपका तीसरा पीरियड आता है जिसका टाइम पीरियड है बेसिकली आपका 438 से लेकर 408 मिलियन ईयर्स एगो तक। तो इस पीरियड में हमारी सबसे पहली लैंड प्लांट अपीयर हुई थी। ठीक, और इस समय और इस पीरियड में हमारी जो लॉरेंसिया जो लैंड मास थी वो कोलाइड कर जाती है आपकी बेलेटिसिया से। और जो लेफ्टियस सी आपका होता है, ये आपका काम है, आप गूगल कर लेना या एटलस में देख लेना, या आपको पता चल जाए कहाँ पे उसको ये बेसिकली क्लोज कर देती है। ठीक, फिर आपका आता है डेवोनियन, डेवोनियन पीरियड, ये आपका 408 से 360 मिलियन ईयर एगो तक आता है। इस पीरियड को बेसिकली एज ऑफ फिश कहा जाता है, क्योंकि इससे पहले हमने देखा कि अभी तक आपकी पहली मछली आपकी कब फॉर्म हुई थी, आपकी ऑर्डोवेशियन पीरियड में फॉर्म हुई थी। उससे पहले आपके मराइन वर्ड बर्ड आ गए थे आपके। पर जो आपकी जब मछली फॉर्म होती है वो लगभग इतने सालों बाद जाके उन डोमिनेंट हो जाती है, यानी पूरी वो डोमिनेंट कर जाती हैं। और आगे आप देखते जाओगे कि जैसे जैसे नए नए जीव आते गए वो पिछले जीव को डोमिनेट करके अपनी संख्या बढ़ाते गए। जैसे कि आप हम हमारा खुद का एग्जांपल ले रख, दे लग सकते हो, जो मनुष्य थे वो बहुत बाद में जाके फॉर्म हुए थे, पर प्रेजेंट टाइम में हमने क्या किया, हमने डोमिनेट करना शुरू कर दिया इन सारे जानवरों को। तो इसी तरह हो सकता है कि कुछ मिलियन सालों बाद या कुछ बिलियन सालों बाद हमें भी कोई डोमिनेट करना शुरू कर दिया। जो हम जैसे आज हम जानवरों के ऊपर डोमिनेट करते हैं, उनके बांध के रखते हैं, उनके मार देते हैं, खा लेते हैं, तो हो सकता है भैया कि कुछ बिलियन साल, देखिए इतिहास जो होता है वो अपने आप को दोहराता है, ये आपको जानना चाहिए। और इसी तरह और यही आप इसमें देखते जाओगे, एक बात नोटिस करना, इसमें जो इतिहास है वो आपका डोमिनेट करता जाए, दोहराता जाएगा। तो उसी तरह हो सकता है हमें भी कल को कोई डोमिनेट कर जाए और हम भी आज जैसे जानवरों हमारे हम जानवरों घुमाते हैं, हमें भी कल कोई उसी तरह से घुमाए, ठीक। फिर आपका जो ओशियन था इस समय अभी फ्रेश वाटर था, यानी उसके अंदर अभी सॉलिनिटी नहीं ऐड हुई थी। और जो आपके फिश थी उस समय आपकी बेसिकली माइग्रेट करना शुरू कर रही थी साउथर्न हेमिस्फीयर से आपके नॉर्थ अमेरिका की तरफ। ये आप एटलस में खोजना, ये ये आपका काम रहेगा कौन सी लोकेशन कहाँ पे है। और इसी टाइम हमारी जो एम्फीबियंस थी और फर्न्स अपने अपीयर हुए होंगे, अपीयर हुए थे, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं एम्फीबियन इस तरह के आपके, और फिर आपके पेड़ इस तरह के आपके अपीयर हुए थे, ठीक। फिर आपका आता है पांचवा कार्बोनिफेरियस पीरियड, इसका टाइम स्पेन है बेसिकली 360 से 286 मिलियन ईयर्स एगो तक, ठीक। इस पीरियड में हमारी पहली सीड प्लांट अपीयर हुई थी, ठीक। और इस समय हमारी पहले वर्टिब्रेट एनिमल क्या बोलते हैं आपके आए थे, अपीयर हुए थे बेसिकली कोरल बेड के, कोरल के आधार में। कोरल रीफ हमारा भी एक सिलेबस में है, उसको मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक। कोरल रीफ के आधार में अपीयर हुए थे। और हमारा जो मॉडर्न नॉर्थ अमेरिका आप देख सकते हो प्रेजेंट टाइम में, मैप में देख लेना, वो इस समय ही आपका फॉर्म होना शुरू हुआ था। और इसी समय हमारे जो लिजर्ड थे और विंग्ड इंसेक्ट थे पहली बार अपीयर हुए थे, यानी इनका जो जन्म हुआ था इसी पीरियड में आपका हुआ था। और इस समय हमारी जो साउदर्न हेमिस्फीयर थी वो बेसिकली पूरी आइस से कवर हो गई थी। और एक और बात, जब आप कुछ किताबों में जाओगे तो उन्होंने कार्बोनिफेरियस पीरियड को भी कुछ डिवीज़न कर रखे हैं। किस किसी किताबों में आप कार्बोनिफेरियस पीरियड का नाम नहीं पाओगे, उसकी जगह आप मिसिसिपियन और पेनिस पेंसिल्वेनियन का नाम पाओगे, ठीक। छठवां आता है आपका पर्मियन पीरियड, ये आपका 286 मिलियन ईयर एगो से 245 मिलियन ईयर एगो तक रखा गया इसका टाइम स्पेन। ये बेसिकली हमारा लास्ट पीरियड था आपका पैलियोजोइक ईरा का, ठीक। इस समय all the earth major land mass except portion portion of East Asia were collected into a single, यानी ईस्ट एशिया का जो लैंड मास के जो पोर्शन थे उसको छोड़ के हमारे बाकी के लैंड मास एक आपस में जुड़ गए और उनका नाम रखा गया सुपर कंटिनेंट, जो कि नाम रखा गया आपका पेंजिया नाम रखा गया। इस समय आपके रेप्टाइल जो थे बेसिकली आपके डोमिनेट कर गए थे, जैसा कि इसमें हम देखा होगा ये बेसिकली आपके जो लिजर्ड होते ये आपके रेप्टाइल में ही आए थे। तो ठीक वही बात जैसा कि ये पिछले फिश फॉर्म में फिर कुछ साल बाद वो डोमिनेट कर गए, और फिर हम यहाँ देखें कि हमारे जो रेप्टाइल थे बेसिकली आपके मगरमच्छ होते वो इसमें डोमिनेट करना शुरू कर दिए थे, ठीक।
और बात रही आपकी आ, इसमें हमारी जो एपलेचियन थी वो राइज करना शुरू कर दे कर गई थी। एपलेचियन बेसिकली एपले एपलेचियन बेसिकली आपका एक माउंटेन है, बेसिक माउंटेन कह सकते हैं, ईस्टर्न से नॉर्थ ईस्टर्न नॉर्थ अमेरिका में पाया जाता है माउंटेन, जैसा कि आप इस इमेज में इमेज में देख सकते होगे। ठीक, अब हम बात करते हैं आपका मेसोजोइक ईरा की। इसके अंदर आपके तीन पीरियड आते हैं, ट्राइएसिक पीरियड, जुरासिक पीरियड और Cretaceous period. Jurassic period, Jurassic world से तो आप लोग आई थिंक बहुत ही बहुत गहराई में आप इससे जानकारी होगी आपकी, इसके अंदर पिक्चर भी बन सकी है इस पीरियड के आधार पे। तो हम बात करते हैं पहले आपका ट्राइसिक पीरियड। ये लगभग आपका इसका टाइम स्पेन जो रखा गया वो 245 मिलियन से आपका 208 मिलियन ईयर एगो तक रखा गया। ट्राइसिक पीरियड में हमारे जो डायनासोर थे, सबसे डायनासोर थे वो आपके अपीयर हुए थे, ठीक। और इस समय हमारे जो रॉकी माउंटेन थे, यानी जो रॉक के जो माउंटेन थे आपके, वो इस सही पीरियड में आपके फॉर्म होना शुरू किए थे। और जैसा कि मैंने बताया था आपके सारे लैंडमार्क्स मिलके आपके पेंजिया में एक जुड़ गए थे, उसका जुड़ गए थे आपस में, उसका नाम पेंजिया रखा गया था। फिर वो आपका टूटना शुरू हो गया था। और हमारे जो कछुए थे, टर्टल आप सुन जानते होंगे, वो इसी पीरियड में आपके अपीयर हुए थे, यानी इसी पीरियड में उनका फॉर्मेशन हुआ था। अब हम बात करते हैं आपका जुरासिक पीरियड से, जो कि आपका था 144 से 208 मिलियन ईयर एगो तक। तो इसमें पहले ट्रायसिक में हमने देखा कि हमारे डायनासोर थे वो अपीयर हुए थे। और फिर जुरासिक पीरियड में क्या होता है, इस पीरियड का बेसिकली एज ऑफ डायनासोर कहा जाता है, क्योंकि इस पीरियड में हमारे जो डायनासोर थे वो पूरे हमारी पृथ्वी के सारे और भी जो आपके ऑर्गेनिज्म उनको डोमिनेट करना शुरू कर दिए थे, ठीक। और इसी पीरियड में हमारी क्या बोलते हैं आपके फर्स्ट बर्ड अपीयर हुई थी, यानी फर्स्ट चिड़िया आपकी जो होती है, इसमें इसी पीरियड में आपका फॉर्मेशन हुआ था। फिर अभी भी आपका जो पेंजिया पेंजिया आपका जो लैंड था वो अभी तक आपका टूट रहा था, अभी तक वो टूट ही रहा था, ठीक। और एक और बात मैं आपको यहाँ बताना भूल गया, आई थिंक कहाँ थे हम, हाँ ए, जी, जैसा कि हमने देखा कि यहाँ पे हमारे जो फर्स्ट लैंड प्लांट थे वो अपीयर होना शुरू हो गए थे। तो इससे एक बात तो आपको ध्यान में आती होगी, अगर हमारे जो प्लांट होंगे वो अगर अपीयर होंगे, प्लांट के जैसे जानते हो जो फूड होता है उनका, वो हमारी किससे बनाते हैं, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से बनाते हैं। और फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में आपको क्या चाहिए रहता है, सी ओ टू चाहिए रहता है, ठीक। और प्लांट जब फूड बनाते हैं तो छोड़ते क्या हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं। तो यानी यहाँ से आपके ऑक्सीजन का बेसिकली धीरे धीरे बढ़ना शुरू हुए होंगे, फॉर्मेशन शुरू हुआ होगा, ठीक।
अब हम आते हैं आपका जुरासिक पीरियड तक हो गया। अब हम बात करते हैं आपका तीसरा क्रेटेशियस पीरियड में। ये वही पीरियड है, इसका टाइम स्पेन जो आता है आपका पैंसठ से एक सौ चौवालीस मिलियन ईयर रखा गया। इसी काल में, इसी पीरियड में हमारे जो डायनासोर थे उनका एक्सटिंक्शन शुरू हो गया था और डायनासोर ने लगभग आपके 25% जो आपके मराइन लाइफ थे, यानी पानी के अंदर जो लाइफ पाई जाती है, उनका भी एक्सटिंक्शन इसी पीरियड में हुआ था। और इस पीरियड में हमारी जो पहली स्नेक होते हैं और प्राइमाइट्स जो होते हैं अपीयर हुए थे। प्राइमाइट्स लगभग कुछ आपका इस तरह से दिखते हैं। तो अब हम बात करते इसमें देखिए डायनासोर को जो एक्सटिंक्शन हुआ था इसके अंदर कई थ्योरीज हैं। The most well known extinction is the extinction of the dinosaur. Scientist जो होते हैं think that this mass extinction was caused by large comet, यानी बेसिकली आपका जो कॉमेट था वो लग, ऐसा कहा गया, ऐसे कुछ देखिए इसके एक्सटिंक्शन के कई थ्योरी रखी गई है। पहला आपका जो थ्योरी था इसमें कहा गया कि बेसिकली कोई लार्ज कॉमेट था आपका, वो आपकी धरती से आई टकराई और उससे क्या हुआ आपके सारे डायनासोर मर गए और फिर इन टकराने की वजह से आपके सारे डायनासोर मर गए। फिर आप दूसरी तरीके दूसरी थ्योरी कहती है जब हमारी पृथ्वी से टकराए तो उससे हुआ क्या, ये टकराए कहाँ थे, बेसिकली प्रेजेंट मेक्सिको, मेक्सिको के एरिया के आसपास ये हमारे टकराए थे। तो इससे हुआ क्या था, इससे बेसिकली आपका मासिक क्वांटिटी में डस्ट राइज हुआ था और इसे डस्ट एटमॉस्फेयर में राइज हुआ था और उससे हुआ तो क्या था कि जब डस्ट पूरे हमारे राइज हुआ था तो क्या किया था, सनलाइट जो हमारी आ रही थी उसको पूरा तरह से ब्लॉक कर दिया था। और उससे हुआ क्या कि हमारे जो क्या बोलते हैं उससे हुआ क्या, अगर देखिए सनलाइट ब्लॉक, ब्लॉक होगी आपकी तो क्या होगा, पृथ्वी की ठंडी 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 पड़ेगी। तो कुछ लोगों का कहना है कि हमारे जो डायनासोर थे वो पृथ्वी की ठंडी पड़ने की वजह से वो बेसिकली थे, उनका जो देखिए अभी तक उनका जो इन्वायरमेंट था वो गर्म इन्वायरमेंट रहे थे और जब आपकी ये मेट्योर्स आपके गिरे, कॉमेट आके गिरे तो उससे हुआ क्या, पूरी पृथ्वी पे आपके क्लाउड बन गए और उन्होंने पूरी सनलाइट को ब्लॉक कर लिया। उससे पर पृथ्वी ठंडी पड़ी और उस ठंडे पड़ने की वजह से डायनासोर मरे। और एक तो आप जानते हैं मूवी में देखा होगा किसी दिन के ऊपर आई उल आके आपको कॉमेट गिरा और मर गए, ठीक। तो इसके पीछे कई आपकी क्या बोलते हैं थ्योरी दे रखी है। इसके अलावा मैनी प्लांट डाइड और ठीक, तो ये मैं आपको बता ही चुका हूँ आई थिंक, हाँ, कि ये ठंडा पड़ा उसकी वजह से ये मर गए। तो फिर उसके बाद ये हुआ, it took million of year of the earth to recover. Earth को रिकवर दोबारा करने में बहुत ही समय लगे और जब तक ये हुआ आपके जो लार्ज जो बड़े बड़े डायनासोर थे वो लगभग बेसिकली गायब हो चुके थे। पर उसमें से जो आपकी कुछ स्पेसीज जो बर्ड की थी वो बच गई थी और बच गई थी, ठीक, और ये बेसिकली अपना आगे फिर बढ़ते रह गए। ऐसा भी कहा जाता है जो हमारी बर्ड्स हैं वो लग बेसिकली आपके क्या बोलते हैं डायनासोर के ही आपके डिसेंडेंट हैं, यानी उनके पूर्वज हैं। डायनासोर बेसिकली इनके बर्ड के पूर्वज हैं, ऐसा भी कहा जाता है, ठीक। अब हम बात करते हैं अपना सेनोजोइक ईरा की, जो कि हमारा पैंसठ मिलियन साल से लगभग प्रेजेंट टाइम तक है। इसके अंदर आपकी दो पीरियड रखी गई है, पहला आपका आता है टेरिसियरी पीरियड, फिर आता है आपका क्वाटरनरी पीरियड। फिर टेरिसियरी पीरियड को आपका पांच एपॉक में डिवाइड किया गया। पहला आपका एपॉक आता है पैलियोसीन एपॉक, फिर आपका आता है इयोसीन, फिर आपका ओलियोजो ओलियोजोसीन, फिर आपका मायोसीन और फिर आता आपका प्लायोसीन एपॉक। और क्वाटरनरी पीरियड में आपका पहले आता है प्लाइस्टोसीन एपॉक और फिर आपका आता है होलोसीन एपॉक। तो आइए एक एक करके हम सबको देखते हैं। तो अगर हम बात करें पहला पैलियोसीन एपॉक की, तो ये लगभग हमारा पैंसठ से संतावन मिलियन ईयर एगो फॉर्म हुआ था। इसी ईरा में हमारे जो घोड़े थे वो पहली बार अपीयर हुए थे और हमारे ट्रॉपिकल प्लांट जो थे, यानी पूरी धरती डोमिनेट कर गए, यानी पूरी धरती पे चारों तरफ हमारे लंबे लंबे पौधे आपके डोमिनेट कर गए, यानी पूरे फैल गए थे। और इसी ईरा में हमारे जो चूहे थे, मैमल्स थे, स्मॉल मैमल अपीयर हुए थे, चूहे हो गए आपके, जो माइस हो गए, वो इसी पीरियड में आपके एपॉक में क्या बोलते हैं अपीयर हुए थे। फिर दूसरा आता है आपका इयोसीन एपॉक। इसका जो स्पैन है लगभग संतावन से पैंसठ मिलियन ईयर एगो बताया गया है। इसके अंदर क्या हुआ, आपके जो ग्रास थे वो इस पूरी धरती पे फैलने लगे और आपको, और इसी पीरियड में हमारे जो वेल थे, राइनोस थे, एलिफेंट थे और अदर लार्ज मैमल डेवलप हुए थे। और इस ईरा में क्या हुआ था, आपकी जो सी लेवल थी वो राइज होना शुरू हो गई थी। प्लस आपके रैबिट भी और हेयर भी इसी ईरा में आपका या एपोक में क्या बोलते हैं डेवलप हुए थे। और इसमें क्या हुआ था, इस ये सीन एपॉक में क्या हुआ था, जो प्रोसेस था हमारा हिमालय का फॉर्मेशन का वो शुरू हुआ। जैसा कि हमने पीछे देखा था कि हमारा जो पेंजिया था वो ब्रेक होना शुरू हो गया था और जब ब्रेक होते होते प्रेजेंट टाइम में आया। और जब हम, जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि हमारी जो पूरी इंडिया कंटिनेंट है वो क्या बोलते हैं साउथ अफ्रीका से मिलती जुलती है, उसके किनारे से मिलती है। जब उस उधर से आपकी जुड़ी टूटी थी और जब हमारे यूरोप में आके वो जुड़ी थी तो उससे क्या हुआ था, आपका हिमालयन का फॉर्मेशन शुरू हुआ था उसी टाइम। ठीक, एक मिनट, हम कहाँ थे, हाँ तो यही था आपका हिमालयन का फॉर्मेशन इस एपॉक में शुरू हुआ था। प्लस आपके जो फिर अब आपका आता है ओलियो ओल, ओलिगोसीन एपॉक, माफ करिए इनकी नाम ही कुछ ऐसे अजीब दे रखे हैं ना, पर क्या करेंगे इनको याद करना पड़ेगा। आपका आता है ओलिगोसीन ईरा चौबीस से सैंतीस मिलियन ईयर एगो रखा गया है। इस ईरा में आपके डॉग हो गए, कैट हो गए, फिर आपके एंथ्रोपॉइड एप्स यानी मनुष्य का सबसे पहला जो प्रजाति कहा जाता है एप्स, वो अपीयर हुए थे। The process of formation of, और इसी में आपका process of formation of Alp mountain, ये भी आपका एक माउंटेन है, highest and most extensive mountain range system that lies entirely basically आपके यूरोप एरिया में इस माउंटेन पड़ता है, तो ये आपका फॉर्मेशन शुरू हुआ था। और इस समय हमारा जो पूरा एरिया था पृथ्वी का वो वार्म क्लाइमेट से डोमिनेट करना शुरू हुआ था, पर जो आपकी जो साइकिल थे कोल्ड क्लाइमेट के वो भी इसी टाइम आपका शुरू हो गया था। ठीक, इसके बाद आता है आपका मायोसीन इपॉक। इसका जो टाइम पीरियड रखा आगे बताया गया है वो लगभग पाँच से चौबीस मिलियन ईयर एगो बताया गया है। ठीक, और इसमें पूरी तरह से हमारे जो एशिया और यूरोप के जो कंटिनेंट लैंड हैं वो कनेक्ट हो गए थे आपस में। और प्लस आपका जो अल्प थे, जैसा मैंने बताया यहाँ पे आपके अल्प जो थे वो उनका बनना शुरू हो गया था। तो इस पीरियड में इस एपॉक में चलते जाते जाते इनका जो क्या हो गया था पूरी तरह से फॉर्मेशन हो गया था। और जैसा कि मैंने अभी इस पिछले बताया था आपका कि आपका इयोसीन एपॉक में जो हिमालयन का बनने का शुरू हुआ था, तो देखिए हिमालयन एक ही बार में, हिमालय जो पर्वत है वो एक ही बार में नहीं बन गया, उसको बनने में कई थोड़ा तीन कई समय लगा था और वो कई बार आपकी बढ़ी थी। तो जब सेकंड टाइम उसका बढ़ने का क्रम आया था, सेकंड अपहीवल आया था, तो वो इस सेकंड जो अपहीवल आपका हिमालयन का हुआ था वो लगभग इसी में ईरा में, इसी एपॉक में हुआ था। ठीक, और फिर आता है आपका द अर्थ सरफेस जो था वो करेक्टराइज हुआ था varying climate as these varied from dry and desert climate to wet and cold climate. तो इस समय जो आपका ड्राई जो इस इससे क्या पता चलता है आपको कि ये पता चलता है हमारा जो क्लाइमेट था उस समय ड्राई और डिजर्ट क्लाइमेट था, और फिर बाद में जाके वो बेसिकली आपका वेल्ड और वेट वेट और कोल्ड क्लाइमेट में चेंज हो गया था। फिर आपका आता है फ्लावरिंग प्लांट जो थे हमारे और बिग ट्री जो बिग ट्री थे आपको अपीयर्स होना शुरू हो गए थे। देखिए ये आप नोट कर लेना, यहाँ से आपको क्वेश्चन पूछ सकता है कि फ्लावरिंग प्लांट, फ्लावरिंग जो आपके पौधे थे वो कब अपीयर आपके हुए थे। फिर आता है आपका प्लायोसिन एपॉक, ये लगभग आपसे पाँच से दो मिलियन साल पहले तक का है। इसमें हमारी अर्ली ह्यूमन एंसेस्टर फॉर्म हुए थे, यानी उनका डेवलपमेंट शुरू हुआ था। डेवलपमेंट कैसे हुआ था वो हमें नहीं पढ़ना है, वो आपका दूसरा हो जाता है, दूसरे वो बायोलॉजी के टर्म में चला जाता है। ठीक, फिर हम आता है नॉर्थ सी, जो North Sea, Arabian Sea and Caspian Sea का फॉर्मेशन इस एपॉक में हुआ था। फिर तीसरी बार हमारा हिमालयन में अपलिफ्ट हुआ था, उसमें हुआ था हलचली मची थी। और जो आपका शिवालिक रेंज इस प्रेजेंट टाइम में होता है उसका फॉर्मेशन इसी एपॉक में हुआ था। और आपके जो मराइन प्लांट थे और एनिमल जो थे प्रेजेंट टाइम में उनका फॉर्मेशन ट्रांसफॉर्मेशन चेंज हो गया था। देखिए जैसे भी जो आपकी शुरुआत में जो मछली बनी थी या आपके जो प्लांट बने थे, जो प्रेजेंट टाइम में हमारे दिखते उस तरह से नहीं थे। उनमें भी जैसे हमारे ह्यूमन में आप सुनते होगे, हम वानर से या बंदर से ट्रांसफॉर्म होके आज इन प्रेजेंट टाइम में इंसान बने, मॉडर्न ह्यूमन बने। उसी तरह से आपके जो प्लांट थे, एनिमल थे, उनमें भी ट्रांसफॉर्मेशन होते होते प्रेजेंट टाइम में जैसा हम देखते हैं उस तरह से उनका चेंज हुआ। ठीक, फिर आता है अब आपका आता है क्वाटरनरी पीरियड, जो कि आपका दो मिलियन साल पहले से प्रेजेंट टाइम तक मान रखा गया है। इसके अंदर पहला जो एपॉक आता है आपका वो आता है प्लाइस्टोसिन एपॉक, जो कि दो मिलियन ईयर्स एगो से लगभग दस हज़ार साल पहले तक रखा गया है। तो होमोसेपियंस यानी जो हमारा प्रेजेंट फॉर्म है वो इस लगभग इस ईरा में यानी दो मिलियन साल पहले हमारे जो प्रेजेंट फॉर्म है वो आपका फॉर्म हुआ था। और जो आपका this period is also known as Pleistocene ice age, यानी इससे पता चलता है कि आपका प्लाइस्टोसिन में हमारी जो पूरा प्लाइस्टोसिन था लगभग पूरा आइस से, यानी उस समय पूरी हमारी धरती जो थी वो आइस से कवर थी। फिर आपका आता है होलियोसिन एपॉक, जो कि आपका दस हज़ार साल पहले से प्रेजेंट टाइम तक आता है। यहाँ स्पेलिंग गलत हो गई, आप ऐड कर लेना अपने से। तो the present epoch is known as post Pleistocene और होलियोसिन एपॉक। इस समय जो ह्यूमन थे वो डोमिनेट करना शुरू हो कर रहे थे, जैसा कि हमने पिछ, पिछले देखा था हमारे मछली पहले फॉर्म हुई, वो पूरी समुद्र में डोमिनेट करना शुरू हो गए। फिर आपके मगरमच्छ आए शुरुआत में, फिर वो डोमिनेट करना शुरू कर दिए। फिर हमारे जैसे धरती पे आपके पौधे हुए, फिर पौधे आपने डोमिनेट यानी पूरी धरती फैलना शुरू हो गए। और फिर आपके ऐसे ही ह्यूमन जो थे वो भी आपके फ्लरिश हुए और डोमिनेट करना शुरू कर दे गए। ठीक, तो एक बार बस इतना ही था आपका। और एक बार मैं आपको इमेज से समझाने की कोशिश कर देता हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, यानी कंक्लूड कर देता हूँ इमेज से आपका। देखिए पहले सबसे बड़ा टाइम लॉन्गेस्ट टाइम पीरियड आपका ईयन, फिर उससे छोटा ईरा, फिर उसके अंदर सब डिवीजन किया गया पीरियड, फिर उसके अंदर आपका आया ईपॉक। ईयन बेसिकली आपके चार होते हैं, हेडियन, आर्कियन, प्रोटेरोजोइक और फेनेरोजोइक ईयन। प्रोटेरोजोइक और आर्कियन और हेडियन ईयन को मिला के आपके बेसिकली प्री कैम्बियन ईरा बनता है। ये लगभग आपका फोर पॉइंट सिक्स बिलियन या अड़तालीस फोर पॉइंट एट बिलियन से लेकर पाँच सौ सत्तर मिलियन तक आता है। इसके अंदर हमारी जो इस समय जो हमारी क्लाइमेट थी, कार्बन एटमॉस्फेयर था, वो लगभग कार्बन डाइऑक्साइड से भरा था। हमारे लैंड का फॉर्मेशन, हमारा ओशन का फॉर्मेशन आपका प्री कैम्बियन ईरा में शुरू हुआ था। और पहला लाइफ आपका बेसिकली प्री कैम्बियन ईरा में फॉर्म हुआ था और जो कि यूनिसेलुलर बैक्टीरिया के फॉर्म में डेवलप हुआ था। फिर आपका आता है फेनेरोजोइक ईयन, इसको जैसे तीन ईरा में रखा गया है, पैलिनोजोइक, मेसोजोइक और साइनोजोइक। पैलिनोजोइक की अगर हम बात करें तो ये लगभग आपका इतने मिलियन ईयर टाइम स्पैन है। फिर पैलिनोजोइक की अगर बात करें तो इसको पीरियड में डिवाइड कर रखा गया है। पहला आता आपका था पर्मियन, फिर कार्बोनिफेरियस, डेवोनियन, सिलूरियन, ऑर्डोविसियन और फिर आता है आपका कैम्ब्रियन। कैम्ब्रियन में आपका टेरेस्ट्रियल लाइफ नहीं डेवलप हुई थी, पर आपके मराइन इन्वर्टिब्रेट डेवलप हो गए थे, यानी मछली में माफ़ करिएगा, पानी में रहने वाले ऐसे ऑर्गेनिज्म कह सकते हैं जिनकी बैकबोन नहीं थी, बिना बैकबोन वाले जानवर या ऑर्गेनिज्म कह सकते हैं डेवलप हुए थे। फिर ऑर्डोविशियन में आपका पहली मछली फॉर्म हुई थी। फिर सिलूरियन में आपका फर्स्ट ट्रेस मिलता है लैंड लाइफ की, जो कि था आपके प्लांट के फॉर्म में हुए थे। फिर आपका आता है कार्बोनिफेरियस, इसमें हमारी पहले रेप्टाइल फॉर्म हुए थे, फिर रेप्टाइल फॉर्म हुए थे। और डेवोनियन की मैं बताना भूल, डेवोनियन में हमारे एम्फीबियंस फॉर्म हुए थे, यानी ऐसे जीव जो पानी और लैंड पे दोनों पे रह सकते हैं, ठीक। और आपके कार्बोनिफेरियस में हमारे जो कोरल रीफ आप पढ़, इसका मैं आपको बनाऊंगा आगे लास्ट चैप्टर जो हमारा उस बुक में दे रखा हूँ कोरल रीफ के ऊपर दे रखा है, तो उसके बारे में हम बताएंगे आपको। फिर आपका परमेनियन में आपके रेप्टाइल जो थे वो डोमिनेट करना शुरू कर गए थे और एम्फीबियन थे उनको रिप्लेस कर गए। फिर हम बात करते हैं आपका मेसोजोइक में, इनके इनके अंदर बेसिकली तीन पीरियड आते हैं, ट्राइएसिक, जुरासिक, क्रेटेशियस। ट्राइएसिक में आपका फ्रॉग और फ्रॉग और टर्टल डेवलप हुए। फिर जुरासिक में आपका ये जब डायनासोर कहा जाता है, यानी डायनासोर जो थे वो इस समय आपका इनका फॉर्मेशन शुरू हुआ था, इसको डोमिनेंट थे, यानी पूरी पृथ्वी पर डायनासोर फैले हुए थे इस समय। फिर क्रेटेशियस पीरियड में इनका एक्सटिंक्शन हो गया। एक्सटिंक्शन के कई कारण बताए गए, दो तीन कारण बताए गए, और जो आपको मानना है वो आपके ऊपर है, आपकी मर्जी भैया, जो आप मान लो, जो कारण मान लो कि उनके ऊपर उल्का पिंड गिरे उससे डायरेक्ट मर गए, जैसा कि आजकल फिल्मों में दिखाया जाता है, सीधे उनके ऊपर उल्का पिंड गिरे वो भैया मर के ख़त्म हो गए। अब ऐसा तो नहीं ना है कोई ऊपर बैठा था उनके ऊपर पत्थर फेंक रहा था, ऐसा तो हुआ नहीं हुआ, कॉमन सेंस ही बात है। तो हो सकता है जब उल्का पिंड गिरे तो उनको पास जो हुआ उससे तो पहले उल्का पिंड जब आपके गिरे होंगे तो उससे क्लाउड डस्ट उठे होंगे, डस्ट उठे होंगे, प्लस आपके जो आसपास के वॉल्केनो रहे होंगे उनकी एक्टिविटी चालू होगी, और जब आपके वॉल्केनो फटते हैं तो उनसे अंदर पूरी आपकी बाहर आपके डस्ट फॉर्म में आपके सब गैसियस फॉर्म में निकलते हैं उसके अंदर के मटेरियल, और पूरे छा जाते हैं आसपास के। तो सोच के देखिए वही पूरी अगर पृथ्वी पे आपके हुआ होगा तो हमारी पृथ्वी पूरी क्लाउड से ढक गई, और क्लाउड ढकने से ये हुआ सन की जो रोशनी थी वो नहीं हमारी पृथ्वी पहुंच पाई, और उससे हुआ कि हमारी पृथ्वी ठंडी पड़ने लगी, आइस एज आया, और आइस एज की वजह से हमारे डायनासोर जो थे उनका जो था गर्म एरिया में, गर्म एरिया में रहने के वो थे, तो उस वजह से वो मर गए, ठीक। और जब तक आप आइस एज ख़त्म हुआ, लेकिन कुछ जो सर्वाइव कर गए वो वो आपके बाद में जाके जैसे बर्ड जो थे वो सर्वाइव कर गए। और बर्ड को जैसा क्या कुछ लोग का ऐसा भी कहना जो बर्ड है वो वो डायनासोर जो है बेसिकली वो हमारे चिड़िया के ही पूर्वज कहे जाते हैं, ठीक। फिर आपका आया पैलियोसीन, इसके अंदर हमारे रैट और माइस डेवलप हुए। फिर इयोसीन में हमारे रैबिट डेवलप हुए, और इयोसीन में हमारे पहले जो ह्यूमन के फॉर्मेशन होता है एंथ्रोपॉइड एप शुरू हुआ। फिर आपका मायोसिन, इसके अंदर हमारे फ्लावरिंग प्लांट डेवलप हुए। फिर आपका प्लायोस प्लायोसिन आता है, इसके अंदर अर्ली ह्यूमन एंसिस्टर डेवलप हुए। फिर आपका आता है प्लेटियोसिन, इसके अंदर होमोसेपियन, और फिर आपका आता है होलोसिन, इसके अंदर हम प्रेजेंट टाइम के मॉडर्न मैन डेवलप हुए। आपका होलियोसीन और प्लेटियोसीन ये आपका क्वाटरनरी पीरियड में आता है। और ये आपकी जो एपोक देख सकते हो ये आपके टर्सरी पीरियड में आता है। और ये क्वाटरनरी टर्सरी मिला के आपका एक ईरा बनता है और इन तीनों ईरा को मिला के आपका एक ईऑन बनता है, ठीक। तो आई होप मेरे समझाने का तरीका आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक। और अगर कोई भी डाउट आपको रह गया होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, या आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी मैं लिंक में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ पर जाके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि मैं कुछ हमारे इस वीडियो लेक्चर में आपको सुधार चाहिए तो वो भी आप कमेंट करना, ठीक। तब तक के लिए मिलते हैं आपको अब अगली क्लास में। हम अगली क्लास में अपने एक नया चैप्टर शुरू करेंगे। तब तक के लिए।